हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल स्टडी टेक पर। तो आप में से बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि सर ddu के एडमिशन का प्रोसेस क्या है, किस तरीके से ddu में एडमिशन लिया जाता है, Cut off कब तक आता है, merit list कब आती है, college choice किनको किनको करना होता है तथा साथ ही साथ counseling का प्रोसेस कैसे होता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ddu के पूरे एडमिशन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि सबसे पहला स्टेप क्या होता है गोरखपुर विश्वविद्यालय द्वारा। तो सबसे पहले Entrance exam होता है गोरखपुर विश्वविद्यालय का, जो कि इस समय हो भी चुका है, ठीक है। तो अगला स्टेप देखते हैं। अगला स्टेप है आपके Entrance exam की आंसर की आती है, ठीक है। लेकिन इस साल आपको पता होगा कि आपके गोरखपुर विश्वविद्यालय के Entrance exam के आंसर की नहीं आई है, लेकिन हर साल विश्वविद्यालय में जब Entrance exam होता है उसके तुरंत बाद ही आंसर की अपलोड कर दी जाती है, ठीक है। तो मैंने सोचा आप सभी लोगों को इसकी भी जानकारी हो, इसलिए मैंने इसको स्टेप नंबर टू में रख दिया, ठीक है। तो अगला स्टेप देखते हैं। अगला स्टेप है step number three, entrance exam का रिजल्ट आता है। तो जैसे ही आंसर की आती है उसके कुछ दिन पश्चात ही Entrance exam का रिजल्ट आता है और आप सभी लोगों का 2021 का Entrance exam का रिजल्ट आ भी चुका है। और मैंने एक वीडियो में बताया है कि आपको कैसे ddu के Entrance exam का रिजल्ट डाउनलोड करना है और इस वीडियो का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, तो आप सभी लोग जाके वहाँ से वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है, और अपने Entrance का रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो Entrance रिजल्ट आने के पश्चात आपका चौथा स्टेप होता है गोरखपुर विश्वविद्यालय द्वारा merit list आती है, ठीक है। अब आप में से बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि सर merit list क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं कि merit list एक इस प्रकार की लिस्ट होती है जिसमें आपका नाम रहता है, आपका कितना नंबर आया है गोरखपुर विश्वविद्यालय के Entrance exam में वह रहता है, आपकी कैटेगरी रहती है, यानी कि यह सारी डिटेल आपके merit list में रहती है, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट जितने भी नंबर पाए हो, चाहे वह एक नंबर पाया हो, चाहे वह सौ नंबर पाया हो, चाहे वह पूरे के पूरे दो सौ नंबर ही पाया हो, सभी लोगों का वहाँ पर नाम होता है और कितने नंबर पाए हैं उसमें पूरा दिया रहता है, ठीक है। तो merit list में यही सारी डिटेल होती हैं। तो merit list आने के पश्चात आपका पाँच फोर्थ ए स्टेप है। इसको मैंने फोर्थ ए में इसलिए रखा क्योंकि यह जो स्टेप है यह है ddu college choice का, जो कि हर कोर्स के विद्यार्थियों को नहीं करना होता है, इसलिए मैंने इसको फोर ए में रखा है। तो यह किस विद्यार्थियों को करना रहता है, तो जो भी विद्यार्थी B B A, B C A, B S C B P T, B S C M L T, B S C home science, B L L B और B S C agriculture course के विद्यार्थी हैं, केवल उनको ही college choice करना रहता है। और जैसे ही college choice का इस साल ऑप्शन आएगा तो मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आपको college choice करना है और कौन-कौन से कॉलेज आपको चॉइस करना है, ठीक है। कौन-कौन से कॉलेज आपको अच्छे पड़ेंगे और नज़दीक भी होंगे, ठीक है, जिसमें आपको ज़्यादा अच्छी फैसिलिटी भी मिलेगी। तो आप सभी लोग उस वीडियो को देख लीजिएगा। हालांकि अभी तक college choice का ऑप्शन आया नहीं है, तो फोर्थ ए में मैंने इसलिए रखा है क्योंकि यह सभी कोर्स के विद्यार्थियों को नहीं करना है, ठीक है। तो फोर्थ स्टेप आपके ddu merit list आने के बाद आपका पांचवा स्टेप आता है, ddu का Cut off आता है। तो जैसे ही merit list आती है उसके तुरंत बाद ही आपका Cut off आ जाता है। और आप में से बहुत सारे लोगों को Cut off का मतलब ही नहीं पता होगा, तो मैं आपको बता दूं कि Cut off होता क्या है। तो Cut off बेसिकली एक तरीके से लिमिट होती है कि आपने अगर इतना नंबर पाया है तो आपको इस दिन एडमिशन के लिए आना है। जैसे मान लीजिए बीए का Cut off आता है तो वहाँ उसमें लिखा होगा कि छियासी से 110 नंबर पाने वाले विद्यार्थियों का सोमवार को एडमिशन होगा, ठीक है। इस तरीके से उसमें डेट, दिनांक, जगह, ठीक है, सब कुछ दिया रहता है और कितने नंबर के विद्यार्थियों का कब एडमिशन होगा उसमें दिया रहता है। यही आपका होता है Cut off, ठीक है। तो merit list के आने के तुरंत बाद ही आपका Cut off आता है। और छठवां और लास्ट स्टेप है आपका counseling और एडमिशन, ठीक है। तो जैसे ही आपका Cut off आता है उसके तुरंत बाद ही उसमें समय, दिनांक, स्थान सब कुछ दिया रहता है। तो उसी समय में उसी दिनांक पर उसी जगह जाके आपको अपना एडमिशन कराना होता है। और मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है और डॉक्यूमेंट वाली भी वीडियो आपको नीचे मिल जाएगी लिंक, ठीक है, तो जाके उसको भी देख लीजिए। तो बेसिकली आपके गोरखपुर विश्वविद्यालय में एडमिशन के लिए यही छः स्टेप होते हैं जिनको आपको फॉलो करके गोरखपुर विश्वविद्यालय में एडमिशन मिलता है। तो I hope आप लोगों को जो भी कन्फ्यूजन थे कि इस वीडियो से क्लियर हो गए होंगे। तो अगर आपके और भी कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और साथ ही साथ ddu के ऐसी जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करें। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.